तेरे बिना यारा दिल को नहीं तू जो मुझसे दूर तो मर जाऊंगा यारा तू जो मुझसे।
हेलो गाइज, मैं हूं अमित और अभी जो आपने शुरू में वीडियो देख लिया है, आज मैं इसी स्टेटस का ट्यूटोरियल आप सबके बीच में देने वाला हूं, जो कि एक इंस्टा आईडी है कार्टून लवर 18 करके, उसी भाई ने इस तरह की स्टेटस वीडियो बनाई है। तो मेरे को परसों ही वीडियो सजेस्ट किया गया कि भाई इसका ट्यूटोरियल बताओ कैसे बनेगी, तो आप सबके लिए ट्यूटोरियल लेकर आ गया हूँ, ध्यान से देखिएगा। और अभी तक आपने इस वीडियो के लिए लाइक नहीं किया है, एक लाइक ज़रूर कीजिएगा। लाइक करने के बाद अच्छा लगता है ख़राब लगता है नीचे कमेंट बॉक्स में पे कमेंट कर दीजिएगा कि आपको कैसा लगा। साथ में कोई वीडियो को सुझाव देना या कुछ पूछना है तो डायरेक्ट मेरे इंस्टा पे बोल सकते हो, मैं वहाँ पे आपको रिप्लाई ज़रूर करूँगा। और आप चैनल पे नए हो, चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल कर लीजिएगा। साथ में सेकेंड चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो इस चैनल को भी चेक कर लीजिएगा। तो वीडियो स्टार्ट कर देते हैं, ना कोई भूत ना कोई आत्मा, आप देखते रहिएगा हमेशा technical Mahatma. So guys, video बनाने के लिए आ गया हूँ मोबाइल स्क्रीन पे, वीडियो को ध्यान से देखिएगा। अगर आप चाहते हो एक्सएमएल प्रीसेट्स बनाएं तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है ऑल मटेरियल नाम से, तो उस पर क्लिक करके आप डाउनलोड कर सकते हो। अगर आपको उस वेबसाइट से डाउनलोड करना नहीं आता तो डिस्क्रिप्शन में ही लिंक होता है, मटेरियल डाउनलोड करना सीखे वो देख लेते हो तो डाउनलोड करना आ जाएगा। अब वीडियो कैसे बनाना सो आपको दिखाते हैं। Alight Motion ऐप को ओपन करेंगे, प्लस आइकन पर टैप करके nine is to sixteen ratio में टेन एटी के साथ साठ फ्रेम रेट के साथ वाइट स्क्रीन सेलेक्ट कर लेना है इसे और क्रिएट प्रोजेक्ट पे टैप करना है। इस प्रकार से आ जाए। अब आपको एक साउंड चाहिए तो प्लस पे टैप करके ऑडियो से ले सकते हो, नहीं तो मीडिया में चलते हैं, स्टेटस को सेलेक्ट करते हैं, थ्री डॉट पे क्लिक करके फिर सॉरी यहाँ से थ्री डॉट पे क्लिक करके एक्सट्रैक्ट ऑडियो और वीडियो को सिलेक्ट करके डिलीट कर देते हैं। साउंड आ गया। अब आपको रेक्टेंगल सेलेक्ट करना होगा जो कि राउंडेड वाला, तो राउंडेड रेक्टेंगल सेलेक्ट करते हैं और इसके एडिट से पे आते हैं और यहाँ पे जो साइज़ में रख रहा हूँ उतना रख लीजिएगा। तो यहाँ पे 230 रख लेना है और इसमें रख लेना है आपको 320 ऐसे करके। उसके बाद यहाँ पे रेडियस को 50 कर लेना है। जब इतना हो जाए यहाँ से बैक करेंगे और इसे मूव करके इस प्रकार से हम इस साइड में इतना पे रख लेते हैं, ऐसे करके देख सकते हो इतना पे रख लिया। अब यहाँ पे क्या करेंगे, इसे पूरा अंत तक कर देंगे ऐसे करके। अब इसी का एक डुप्लीकेट कर लेते हैं, यहाँ से डुप्लीकेट करते हैं और डुप्लीकेट वाले के साइज़ को यहाँ पे ऐसे करके पाँच सौ सतासी रखा था तो पाँच सौ सतासी रखते हैं, ओके करते हैं। ओके करने के बाद मूव करके हम इस साइड में यहाँ पे रख लेते हैं इतना पे, जहाँ पे सही लगे उस प्रकार से आप रख लेना। तो इतना पे हम रखते हैं, दोनों साइड से हल्का हल्का जगह था ऐसे। और अब आपको इसका डुप्लीकेट कर लेना है। डुप्लीकेट करने के बाद इसे फिर हम मूव करके नीचे ले आएंगे, तो यहाँ पे हम मूव करके ऐसे करके रख लेते हैं, जो सही लगे उस प्रकार से आपको रख लेना है। तो यहाँ पे देख सकते हो इतना हो जाए। उसके बाद फिर इसका डुप्लीकेट कर लेते हैं, यहाँ से इसका डुप्लीकेट हम करते हैं और इसे और नीचे ले आते हैं ऐसे करके। तो यहाँ पे इस प्रकार से रख लेते हैं, इतना रखना कि सही लगे। ऊपर वाले को भी थोड़ा सा और ऊपर कर लेते हैं ऐसे इतना। अब बराबर लग रहा है, इस प्रकार से आप शेप क्रिएट कर लेते हो। अब आपको क्या करना है, सबको चार फ़ोटो ऐड करके मास्क करना होगा। तो प्लस पे टैप करके मीडिया में चलते हैं और जो फ़ोटो है सो यहाँ से कैमरा फाइल में आते हैं और ये फ़ोटो सेलेक्ट कर लेते हैं। सेलेक्ट करने के बाद इसको हम फर्स्ट फ़ोटो के साथ में मार्क करेंगे, मतलब मास्क करेंगे। तो यहाँ पे हम क्या करेंगे, ये फ़ोटो को नीचे ले आए और इसे पूरा अंत तक कर देंगे ऐसे। करने के बाद अब क्या करना, फर्स्ट ये है इसको और इसको सेलेक्ट करके ग्रुप एज मास्क कर देना है। ऐसे कर देते हैं। उसके बाद एडिट ग्रुप में जाएंगे और यहाँ पे फ़ोटो को जूम आउट जूम इन करना हो, छोटा बड़ा करना हो सो आप देख लेना और बराबर फ्रेम में इसको मूव करके रख लेते हैं। तो ऐसे रख लिया। अब आपको क्या करना है, यहाँ से बैक करना है। बैक करने के बाद इसका जो शैडो है ऑन कर देना। शैडो पे आएंगे, ऐसे करके ऑन करना है बस। ये सब हो जाए। अब आपको क्या करना है, जितना भी है सब में एक एक करके वैसे ही सेम प्रोसेस करना है। तो मैं एक और बता देता हूँ और फिर स्किप कर दूंगा। तो यहाँ पे इसको भी नीचे ले आते हैं, इस सेकेंड के लिए हम रखेंगे और इसे भी पूरा अंत तक कर लेते हैं ऐसे। और इतना करने के बाद ये दोनों को ऐसे मास्क करेंगे। मास्क करने के बाद फिर इसको बराबर फिट करेंगे। एडिट में जाते हैं और यहाँ से ऐसे करके हम रख लेते हैं। रखने के बाद इसको जूम आउट करते हैं, जो सही लगे जो इस पोजीशन पे उतना पे रख लेना है। तो यहाँ पे रख लिए। अब आपको यहाँ से बैक करना है और सेम प्रोसेस जो उसमें किया था यहाँ पे बॉर्डर एंड शैडो में, इसको भी शैडो ऑन कर देना है। तो ये दोनों का भी मैं कर लेता हूँ, फिर दिखाता हूँ आपको। सो गाइज मैंने सबका एक एक करके मास्क कर लिया, इस प्रकार से देख सकते हो। अब आपको क्या करना है, सो जैसे जैसे फ़ोटो को वहाँ पे ऐड करना है उस प्रकार से रखना होगा। तो यहाँ पे फर्स्ट मैंने यहाँ तक रखा था, सेकंड के लिए क्या किया था, थोड़ा सा जगह छोड़ के और फिर वहाँ से रखा था। तो एक ग्यारह से यहाँ से हम क्या करते हैं, ये सेकेंड फ़ोटो ये है तो इस इधर के हिस्से को कट कर लेते हैं। फिर थर्ड के लिए इधर थोड़ा सा और आना है, तो हम यहाँ पे थोड़ा सा जगह देख लेते हैं और उसके बाद इधर के हिस्से को ऐसे कट कर लेते हैं। फिर फोर्थ के लिए यहाँ पे वैसे ही करना है, जो थोड़ा थोड़ा जगह छोड़ के और फिर आपको इसको रख लेना है। तो ऐसे करके हम इतना पे रखते हैं और कट कर देते हैं। तो एक ऐसे करके आपको एक एक करके रख लेना है। जब इतना हो जाए अब आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। अब आपको क्या करना है, सो इसमें इफेक्ट ऐड करना है, जो कि इफेक्ट में चल के ऐड इफेक्ट में यहाँ पे आपको मैटी मास्क की में दिखेगा, बाइप इसको सिलेक्ट करेंगे, प्लस करेंगे स्टैंडर्ड और उसके बाद एंड में आएंगे और यहाँ पे फर्स्ट की जीरो पे ऐसे लगा देना है, यहाँ से जीरो और जीरो करने के बाद इसके आ, मतलब सेंटर में आ जाना है इतना पे और इसको आपको यहाँ से हंड्रेड कर देना है। तो ऐसे करके हम इस पर क्लिक करते हैं हंड्रेड, ओके। उसके बाद यहाँ पे एंगल जो है आपको नब्बे डिग्री रख लेना है ऐसे। तो यहाँ पे जो फोटो है ऊपर से नीचे की तरफ वाइप होता हुआ नजर आएगा। अब आपको यहाँ पे कर्व दे देना है, तो कर्व में इस प्रकार से ऐसे करके रख देते हैं और जब इतना हो जाए थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी करना है और जो हमने ये इफेक्ट दिए सब ग्रुप में एक एक करके पेस्ट कर देना है ऐसे। एक हो गया, फिर इसमें आते हैं और इसमें भी ऐसे ही पेस्ट कर देते हैं, इसमें भी आते हैं वैसे ही पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे चारों में हो गया। अब एक एक करके इस प्रकार से आता हुआ नजर आएगा। तो ये जब इतना हो जाए।
अब आपको क्या करना है, ऊपर में यहाँ पे लिखा हुआ था nobita shizuka जो भी है, सो हम लिख देते हैं। तो प्लस पे टैप करके टेक्स्ट पे चलते हैं, पहले लिखा था शिजुका, तो ऐसे करके लिख लेते हैं शिजुका। और उसके बाद यहाँ पे अलाइन करेंगे बीच में। इसका जो फ़ॉन्ट है सो डिस्क्रिप्शन में वही वेबसाइट पे मिलेगा, ब्राइटन स्प्रिंग, इस प्रकार से। इसके साइज़ को अड़तालीस कर लेते हैं और कलर इसका ब्लैक रखिएगा, वाइट बैकग्राउंड है तो ओके करेंगे। और इसको मूव करके हम यहाँ पे रख लेते हैं, जो सही लगे इस प्रकार से आप रख लेना। इतना रखने के बाद अब आपको क्या करना है, ऐसे रख लिया और यहाँ से पूरा अंत तक इसको कर देंगे। क्या हो गया, इसे एक बार और टैप करते हैं, यहाँ से थोड़ा स्क्रीन बड़ा करना होगा तब देखिए यहाँ तक खींच लिए। अब जब इतना हो जाए इसी का हम एक डुप्लीकेट कर लेंगे, ऐसे करके हम इसको सिलेक्ट करते हैं और डुप्लीकेट डुप्लीकेट करने के बाद यहाँ पे क्या करना है, इसमें लिखना है nobita, चाहे आप किसी के लिए बना रहे हो उसका नाम लिख लेना। तो यहाँ से हम लिखते हैं nobita ऐसे करके, और यहाँ पे इसका जो फ़ॉन्ट है सो दूसरा फ़ॉन्ट है ये भी दे दूँगा। यहाँ पे इसका साइज़ कम करेंगे तो अट्ठाईस रख लेते हैं ऐसे करके, और ओके ओके करने के बाद इसे मूव करके ठीक इसके ऊपर में रखा था तो ऐसे रख लेते हैं। रखने के बाद यहाँ पे टेक्स्ट स्पेसिंग देना हो दे सकते हो। जब ये सब हो जाए अब आपको क्या करना है, नीचे में हॉट दिख रहा था, यहाँ पे हॉट जो दो था और हिल रहा था उसको देने के लिए टेक्स्ट पे चलते हैं, इमोजी पे आते हैं और इमोजी यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, लाइन करते हैं बीच में। इसका जो फ़ॉन्ट है इमोजी वाला डिस्क्रिप्शन में होगा, इसको सिलेक्ट करते हैं और यहाँ पे इसका कलर ट्रांसपेरेंट ट्रांसपेरेंट करने के बाद इसका साइज़ यहाँ पे देख लेंगे कितना रहेगा। तो यहाँ पे साइज़ थोड़ा सा बढ़ा दिया था, शायद चौबीस रखा था। ओके करते हैं और ओके करने के बाद इसे मूव करके हम इस साइड में यहाँ पे ले आते हैं, जो इसका फ़ोटो का सेंटर होगा इतना पे इतना पे रखा था शायद, इतना रख लेते हैं। उसके बाद यहाँ पे क्या करेंगे, इसी का यहाँ पे पूरा अंत तक पहले कर देना और उसके बाद इसका डुप्लीकेट कर देंगे। तो यहाँ से डुप्लीकेट कर लेते हैं। डुप्लीकेट करने के बाद इसमें जो हार्ट है सो अलग देंगे, तो यहाँ पे इसको चेंज करते हैं और एक कलर का मान के चलिए दे देते हैं। देने के बाद अब आपको क्या करना है, हल्का इसे मूव कर लेना है ऐसे करके इधर, और इसको रेड वाले को भी थोड़ा मूव कर देते हैं ऐसे करके, जो अच्छे से मैच हो जाए। जब इतना हो जाए अब आपको दोनों को ऐसे सेलेक्ट करना है और यहाँ पे ग्रुप कर लेना है। ग्रुप करने के बाद इसको सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे मूव एंड ट्रांसफॉर्म पे इस मूव के बटन पे एक बार टैप करेंगे तो यहाँ पे एक डॉट निकल के आएगा। डॉट को हल्का सा ऊपर एकदम सीधा ऐसे करके रख लेना है, तो इतना पे हम रख लेते हैं ऐसे। रखने के बाद यहाँ पे फिर एक बार टैप कर देंगे, लॉक हो जाएगा। उसके बाद इसमें इफेक्ट देना है, जो कि इफेक्ट में चलते हैं। यहाँ पे आपको मूव एंड ट्रांसफॉर्म में स्विंग दिखेगा, इसको सिलेक्ट करना है। और उसके बाद यहाँ पे फ्रीक्वेंसी को आपको कितना रखना है, सो यहाँ पे जीरो पॉइंट थ्री जीरो कर लेंगे। तो हम थोड़ा सा ऐसे आते हैं इस पर zero point three zero, okay. और बाकी सब जैसा मूव का है वैसा ही रहने देना। अब यहाँ पे जब इतना हो जाए थ्री डॉट पे क्लिक करके कॉपी कर देंगे इफेक्ट को और यहाँ पे आपको हार्ट इस प्रकार से झूलता हुआ नजर आएगा। तो ये हो जाए, इतना हो जाए। अब आपको क्या करना है, ऊपर चार जो इमोजी था उसको ऐड करना है कैसे, तो उसके लिए प्लस पे टैप करके टेक्स्ट पे चलते हैं। जो इमोजी है यहाँ पे हम टैप करते हैं, मान के चलिए ये इमोजी सेलेक्ट किए, अलाइन करेंगे बीच में, फॉन्ट वही सेलेक्ट कर लेंगे आईओएस वाला। तो इसका भी साइज़ यहाँ से चौबीस रख लेते हैं और इसका कलर जो है सो ट्रांसपेरेंट कर लेना है ऐसे करके। जब इतना हो जाए यहाँ से ओके करेंगे। ओके करके इसे मूव करके हम यहाँ पे रखना चाह रहे हैं तो इतना पे अभी हम रख देते हैं ऐसे करके। रखने के बाद क्या करना है, इसे यहाँ से पूरा अंत तक कर देना है। अंत तक करने के बाद इसका रोटेशन आपको पहले चेंज करना हो, किस प्रकार से आप इमोजी को दिखाना चाहते हो। तो हम रोटेशन इसको हम पहले वाले को माइनस में नब्बे रख लिए थे तो ऐसे रख लेते हैं। और अब आपको मूव के बटन पे आना है, एक बार इस पर टैप करना है और रोटेशन उल्टा रहेगा तो इसके उल्टा में आपको ऐसे रखना है। मतलब कि हमने ऐसे रोटेट कर लिया है तो इसको हम इस साइड से ऊपर की तरफ एक डॉट रख दिए यहाँ पे इतना पे। और रखने के बाद अब आपको क्या करना है, जब इतना रख लेते हो तो यहाँ पे एक लॉक कर देना है। लॉक करने के बाद जब इतना हो जाए तो हमने जो स्विंग वाला इफेक्ट कॉपी किया है सो इसमें हम पेस्ट कर देंगे। पेस्ट करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसके एंगल को माइनस चालीस रख लेंगे और यहाँ पे इसको चालीस रख लेंगे ऐसे और ओके करेंगे। इस प्रकार से आपको इधर हो जाएगा। अब आपको क्या करना है, यहाँ पे आप इसका डुप्लीकेट नहीं करना है। यहाँ पे जो स्विंग हमने दिया है सो थ्री डॉट पे क्लिक क्लिक करके कॉपी कर लेंगे। उसके बाद फिर से अब आपको प्लस पे टैप करके टेक्स्ट पे जाना है, फिर से वही काम करना है, जो हार्ट है उसको सिलेक्ट करना है, फॉन्ट सेलेक्ट करना है। इसका डुप्लीकेट अगर करते हो तो ये गड़बड़ हो जाता है, तो इसलिए मैं ऐसा कर रहा हूँ एक एक करके। और यहाँ पे इसको पूरा कर लेते हैं। उसके बाद फिर मूव करके इसको इसी के ऊपर रख देना है ऐसे करके, इतना पे हम रख देते हैं एकदम बराबर। और इसका रोटेशन जो है सो नब्बे डिग्री रख लेते हैं ऐसे करके, यहाँ से देख सकते हो ये जो नब्बे हो गया। उसके बाद यहाँ से बैक करेंगे, इसे पूरा अंत तक कर देंगे। अब यहाँ पे देखो रोटेशन उल्टा हो गया, तो फर्स्ट वाले को ऊपर की तरफ डॉट रखे थे तो यहाँ पे सेकंड वाले को नीचे की तरफ ऐसे डॉट रख देंगे उतना ही दूरी के अनुसार, ऐसे हो जाए। उसके बाद यहाँ पे अब इसमें भी वो इफेक्ट हमने जो कॉपी किया है सो पेस्ट करेंगे, तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। देख सकते हो उल्टा सीधा हो रहा है, मस्त लग रहा है देखने में। अब यहाँ पे जब इतना हो जाए तो फिर टेक्स्ट पे चलेंगे और यहाँ पे आपको फिर इमोजी अलग कलर का देना है, तो ऐसे मान के चलिए सिलेक्ट करते हैं, यहाँ पे अलाइन करते हैं, सेम वही प्रोसेस, फॉन्ट वही सिलेक्ट करना है, साइज इसको उतना ही रखना है चौबीस, तो ऐसे रख लेते हैं। और कलर यहाँ पे ट्रांसपेरेंट, जब इतना हो जाए यहाँ पे ओके करेंगे। ओके करने के बाद इसका एंगल नहीं चेंज किया था, ये सीधा ही इस साइड रखा है, तो ऐसे करके हम रख लेते हैं। यहाँ पे इसको ऊपर रखना होगा आपको, तो यहाँ पे रख लेते हैं। रखने के बाद यहाँ से बैक करेंगे, इसे पूरा अंत तक कर देंगे। करने के बाद अब आपको क्या करना है, इसके मूव के डॉट को यहाँ पे इस साइड रख लेते हैं ऐसे करके इधर। तो इधर रखने के बाद अब आपको फिर इसको लॉक कर देना है और लॉक करने के बाद यहाँ से बैक करेंगे, फिर स्विंग इफेक्ट जो है तो पेस्ट कर देंगे। तो यहाँ पे आपको कुछ इस प्रकार से देखने को मिलेगा। अब फिर लास्ट वाला बचता है, टेक्स्ट पे जाएंगे और यहाँ पे इमोजी पे आएंगे और जो लास्ट का इमोजी शायद कौन सा था ये था, इसको सिलेक्ट करते हैं, अलाइन करते हैं और फॉन्ट यहाँ पे सिलेक्ट करते हैं, साइज यहाँ से चौबीस रख लेते हैं ऐसे करके।
और यहाँ पे कलर जो है ट्रांसपेरेंट कर लेना है ऐसे करके। जब इतना हो जाए ओके करेंगे। ओके करने के बाद इसे मूव करके हम इधर रख लेते हैं और इसका इस बार रोटेशन चेंज किया था, जो कि इस बार आपको ऐसे करके माइनस में 180 रख लेना है। रखने के बाद अब आपको फिर मूव का बटन है तो यहाँ पे मूव पे टैप करते हैं और इसको इस साइड रखेंगे। तो यहाँ पे ऐसे रखते हैं, लॉक करते हैं, ऐसे लॉक हो गया। उसके बाद हम इसे पूरा अंत तक कर देते हैं। करने के बाद ये जो इफेक्ट है सो यहाँ पे हम पेस्ट कर देते हैं। तो यहाँ पे आपको चारों इमोजी कुछ इस प्रकार से वर्क करता हुआ नजर आएगा, अच्छा लगता है देखने में। तो जब इतना हो जाए अब आपको पूरा टाइटल टाइटल करें मतलब लोगो वोगो अपना लगा लेना। उसके बाद सीसी देना है तो प्लस पे टैप करके रेक्टेंगल सेलेक्ट करेंगे, थ्री डॉट पे क्लिक करके यहाँ पे फिल कंपोजिशन एरिया, उसके बाद ब्लेंडिंग एंड ओपेसिटी में यहाँ पे आओगे तो डिफरेंस में सब्ट्रैक्ट करना है। उसके बाद यहाँ से बैक करेंगे, यहाँ पे इफेक्ट में ऐड इफेक्ट में चलते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपको देखिए अदर में कॉपी बैकग्राउंड इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑफ करेंगे। आगे का जो इफेक्ट है सो यहाँ पे देना है गॉसियन ब्लर, ब्लर में आते हैं, गॉसियन ब्लर सेलेक्ट करते हैं, इसको स्टैंडर्ड पे टैप करके इसको ऑन करते हैं। यहाँ पे zero point zero seven zero कर लेना है, ओके। उसके बाद जब इतना हो जाए तो यहाँ से ओके करते हैं और आगे का जो इफेक्ट है सो आपको कलर एंड लाइट में एक्सपोजर एंड गामा इसको सिलेक्ट करना है, प्लस करना है स्टैंडर्ड। उसके बाद इसको ऑन करते हैं, यहाँ पे माइनस में रख लेना है minus zero point eight five, okay. इस प्रकार से जब हो जाए तो ये तो फर्स्ट हो गया, अभी सही से नहीं दिख रहा, इसे हम क्या करते पूरा अंत तक कर देते जहाँ तक वीडियो है। और जब इतना हो जाए एक और रेक्टेंगल सेलेक्ट करना है ऐसे करके और इसका कलर जो वाइट रखना है, वाइट रखने के बाद यहाँ से पूरा अंत तक कर देंगे। और करने के बाद थ्री डॉट पे क्लिक करके इसको फिल कंपोजिशन एरिया और इसके ब्लेंडिंग इन ओपेसिटी में यहाँ पे कॉन्ट्रास्ट में ओवरले कर देना है। इतना करो कि आपका सीसी लग जाएगा, देखने में अच्छा लगेगा। बस इतना ही था। तो चलिए आज का ट्यूटोरियल आपको पसंद है और अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, चैनल पर नए थे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।